दोस्तों, अगर आपका शरीर जरूरत के अनुसार आयरन नहीं ले रहा है तो यह आपकी पूरी सेहत पर असर डालता है। इससे आपको एनीमिया हो सकती है। शरीर में हीमोग्लोबिन कम होने का मतलब भयंकर बीमारियों का खतरा होना। बता दें कि हीमोग्लोबिन एक आयरन युक्त प्रोटीन है। बिना आयरन के शरीर में हीमोग्लोबिन नहीं बन सकता। हीमोग्लोबिन खून को उसका लाल रंग देता है। यह फेफड़ों से ऑक्सीजन लेकर शरीर के दूसरे हिस्सों में पहुंचाता है। अगर शरीर में आयरन की कमी हो तो हीमोग्लोबिन कम होगा, जिससे शरीर में मिलने वाले ऑक्सीजन में कमी होने लगेगी, जिससे आपको थकान महसूस होगी। बेवजह बिना काम के आपको थकान होगी, चक्कर आएंगे, आपकी स्किन डल हो जाएगी, पीला दिखेगा, आंखों के नीचे काले घेरे होंगे, सीने और सिर में दर्द होगा, तलवे और हथेलियां आपकी ठंडी पड़ने लगेगी, शरीर ठंडा हो जाएगा, उल्टी आएगा, घबराहट होना, सांस फूलना, धड़कनें तेज होना, बालों का अधिक झड़ना, शरीर में कमजोरी बहुत ज्यादा महसूस होना, कमर, पीठ, जोड़ों और घुटनों में दर्द होना। दोस्तों, अगर शरीर पर इस तरह के लक्षण देखते हैं तो आप समझ जाइए कि शरीर में खून की कमी हो गई है, आयरन की कमी हो गई है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि शरीर में अगर खून की कमी हो गई हो तो इसे कैसे दूर कर सकते हैं। जी हाँ, मैं आपको खून बढ़ाने के लिए ऐसी ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगा जिसे अगर आप डाइट में शामिल कर लेते हो ना तो इतना खून बन जाएगा कि आप डोनेट भी कर सकते हो। आइए जानते हैं आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदयम के अनुसार किन चीजों को अगर आप सुबह खाएंगे तो बहुत ही गजब तरीके से खून का निर्माण होगा, खून की मात्रा बढ़ेगी। चलिए जानते हैं कौन कौन सी वो चीजें। आप सुबह नाश्ता करने के पहले या शाम को चार से पांच बजे के आसपास एक आंवला मुरब्बा खाकर और ऊपर से एक गिलास दूध पी लीजिए। जी हाँ, आंवला मुरब्बा बाजार में मिल जाएगा, बारह महीना मिलता है, किसी भी अच्छी कंपनी का मंगवा लीजिए। अगर आप डायबिटिक हैं तो आंवला मुरब्बा आपको नहीं खाना है। दोस्तों, इस तरह से शरीर में खून तेजी से बढ़ती है। इसे लगातार लेने से आपको कभी भी कमजोरी, थकान महसूस नहीं होगी। आंखों की रोशनी बढ़ाकर ये दिमाग को तेज करेगा। इनमें कई पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जिससे उम्र बढ़ने की गति को धीमा करता है, यानी बुढ़ापा भी जल्दी नहीं आने देगा। एक महीना लगातार लेने से अंदरूनी कमजोरी भी दूर हो जाएगी। जी हाँ, वीर्य बल बढ़ जाएगा, चेहरे पर तेज दिखने लगेगा, आपका स्किन जो है ना ग्लो करने लगेगी, चेहरे का नूर बढ़ जाएगा, कांति बढ़ जाएगी। इसके अलावा बाल झड़ना भी बंद हो जाएगा। ये दोस्तों पूरे हेल्थ के लिए अमृत के समान है। इस गर्मी के मौसम में जरूर खाना। अगली चीज है अनार। आपने सुना ही होगा कि एक अनार सौ बीमार। जी हाँ, एक अनार सौ बीमारियों से लड़ने की क्षमता देता है। अनार iron, calcium, sodium, magnesium, potassium और विटामिन से भरपूर होता है। अनार शरीर में खून की कमी को बेहद जल्द पूरा करता है। इसके अलावा ये चेहरे पर चमक लाता है। आप वीक में कम से कम दो या तीन दिन अनार जरूर खाएं। खून की कमी को पूरा कर शरीर को ताकत भी मिलेगी। अगली चीज जो आपको सेवन करना है दोस्तों वो है गुड़। जी हाँ, जैगरी। गुड़ एक प्राकृतिक खनिज है जो आयरन का प्रमुख स्रोत होता है। यह विटामिन से भरपूर होता है। गुड़ शरीर में हीमोग्लोबिन बढ़ाने में हेल्प करता है।
लगातार सुबह खाली पेट एक टुकड़ा गुड़ के साथ आधा चम्मच आंवला चूर्ण लेने से पेट की हर तरह के रोग, अगर आपकी पाचन शक्ति कमजोर है, कब्ज की समस्या रहती है, तो ये आपके डाइजेशन को इंप्रूव कर देगा। जी हाँ, पाचन शक्ति को बढ़ा देगा और साथ ही हीमोग्लोबिन के लेवल को भी बढ़ाएगा। आप जो कुछ भी खाएंगे ना, उसको अच्छे से डाइजेस्ट कर उसका पूरा पौष्टिक तत्व आपके शरीर को मिलेगा। खून की कमी को दूर करने के साथ पेट के समस्त रोगों का इलाज है सुबह सुबह खाली पेट एक टुकड़ा गुड़ के साथ आधा चम्मच आंवला चूर्ण। इसका इस्तेमाल लगातार एक महीने तक अवश्य कीजिएगा। इसके अलावा आपको किशमिश का सेवन करना है। किशमिश को आप रात को सोते समय एक मुट्ठी के बराबर पानी में भिगोकर रख दीजिएगा और सुबह उठकर भीगे हुए किशमिश को खा लीजिए और बचा हुआ जो पानी है उसे भी पी लीजिए। इसके अलावा डाइट में आप चुकंदर, केला, गाजर, अमरूद, अंगूर, संतरा, टमाटर, हरी सब्जियां और सलाद जरूर शामिल कर लीजिए। खास करके आप पालक डाइट में शामिल कीजिए। वीक में एक या दो बार पालक जरूर खाइए। इनमें आयरन के साथ साथ बहुत से विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं जो खून की कमी को दूर करने के साथ साथ आपको हेल्दी और फिट बनाते हैं। यहाँ पर आपको जितनी भी चीजें बताई हैं सभी चीजों को लेने की आवश्यकता नहीं है। इनमें से दो या तीन चीजें आप रेगुलर खाइए, आपके शरीर में खून की कमी दूर हो जाएगी, वीर्य बल बढ़ जाएगा और आपके चेहरे पर कांति आ जाएगी, यानी चेहरे की चमक बढ़ जाएगी।